गाइस आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। सो गाइस आज मैं आपको angel one app में जो भी ऑप्शन पोजीशन रहता है उसको एग्जिट करने का बहुत सारे मेथड बताने वाला हूँ, जिसके जरिए आप इजीली एग्जिट कर सकते हो। सो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस यहाँ पर हम angel one app को ओपन करेंगे। जैसे आप ओपन करोगे कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और बाकी इस अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है सो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लेना है। साथ ही में जो bell icon रहेगा उसको भी प्रेस कर लेना है, ताकि जितने भी नए नए वीडियो रहेंगे आपको जल्दी देखने को मिल जाएंगे। अभी गाइस यहाँ पर आपको आ जाने सीधा ऑर्डर्स में, एंड जैसे आप ऑर्डर्स में आओगे कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। सो सीधे यहाँ पर आपको ऊपर ही पोजीशन पे क्लिक करना है और जो भी आपका पोजीशन रहेगा यहीं पे आपको देखने को मिल जाएगा। अभी जो भी पोजीशन रहता है सो आप इसी जगह से दो तीन मेथड के जरिए जो भी पोजीशन रहता है इसको आप एग्जिट कर सकते हो। पहला ऑप्शन ऐसा रहता है कि यहाँ पे आप देखोगे एग्जिट एट मार्केट का ऑप्शन आ रहा है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे और जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करोगे आपका पोजीशन जो भी ये रहेगा सीधा एग्जिट हो जाएगा। और बाकी दूसरा ऑप्शन आता है एग्जिट ऑल का। सो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे इस तरीके से सिलेक्टेड हो जाएगा जो भी आपका पोजीशन रहेगा। और यहाँ पे आप जैसे एग्जिट पे क्लिक करोगे आपका पोजीशन यहाँ पे पूरा पोजीशन एग्जिट हो जाएगा जितना भी बना रहेगा। सो ऐसे गाइस यहाँ पे आपको नॉर्मल दो तरीका मिल जाता है पोजीशन को एग्जिट करने का। बाकी इस अगर आप चार्ट पे ऑप्शन scalping कर रहे हो, चार्ट पे ट्रेडिंग कर रहे हो, तो आपको चार्ट पे भी इसी तरीके से मेथड मिल जाता है। सो चलिए यहाँ पे मैं आपको चार्ट पे भी दिखा देता हूँ। इस पर मैं क्लिक करूँगा और गाइस यहाँ पे जो एग्जिट का ऑप्शन आ रहा है इस पर भी आप क्लिक करके पोजीशन को एग्जिट कर सकते हो। यहाँ पे आपको नॉर्मल मार्केट सेलेक्ट कर लेना है और जैसे आप एग्जिट पे क्लिक करोगे यहाँ पे भी आपका पोजीशन एग्जिट हो जाएगा। सो ऐसे आपके तीन मेथड हो गए। अभी यहाँ पे हम चलेंगे सीधा चार्ट पे और इस तरीके से आपको चार्ट पे भी देखने को मिलेगा कितना उसमें प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है। और यहाँ पे आप देखोगे जो भी पोजीशन रहता है इसी के साइड में आपको यहाँ पे एक क्रॉस वाला सिंबल देखने को मिलता है और इस पर आप क्लिक करके जो भी पोजीशन रहता है इस तरीके से यहाँ से भी आप एग्जिट कर सकते हो मार्केट को सिलेक्ट करके। और जैसे आप एग्जिट पे क्लिक करोगे आपका पोजीशन एग्जिट हो जाएगा। और बाकी गाइस अगर आपको स्टॉप लॉस या फिर टारगेट लगा के एग्जिट करना है सो वो भी कर सकते हो। जैसे अगर मान लीजिए मुझे इस वाली प्राइस का टारगेट ऑर्डर लगाना है तो यहाँ पे मैं चालीस पे आऊँगा और जो भी प्लस का आइकन है इस पर मैं क्लिक करूँगा और इस तरीके से फिर यहाँ पे आपको ऑप्शंस देखने को मिलेगा। सो जो भी लिमिट ऑर्डर है पहला वाला इसको आपको सिलेक्ट करना है और फिर यहाँ पे आपको सीधा प्लेस सेल ऑर्डर पे क्लिक करना है, कंफर्म करना है। जो भी आपका एक टारगेट ऑर्डर लग जाएगा। अभी जैसे यहाँ पे इस प्राइस पे पहुँचेगा इस ऑप्शंस का प्राइस, तो यहाँ पे हमारा टारगेट ऑर्डर हिट हो जाएगा और पोजीशन यहाँ पे हमारा क्लोज हो जाएगा। सो गाइस आप ऐसे भी यहाँ पे पोजीशन को एग्जिट कर सकते हो। बाकी इस लास्ट का ऑप्शन बच जाता है जो कि रहता है स्टॉप लॉस का। सो चलिए मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। सबसे पहले जो भी टारगेट ऑर्डर इसको मैं कैंसिल करूँगा और फिर यहाँ पे मैं आपको लास्ट का ऑर्डर भी दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे मैं कैंसिल पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे आपको जो भी प्राइस का स्टॉप लॉस लगाना रहेगा उस प्राइस पे आपको लगा देना है। प्लस के आइकन पे आपको क्लिक करना है और जो तीसरा वाला ऑप्शन इसको आपको सिलेक्ट करना है। और फिर गाइस यहाँ पे आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा। नॉर्मल यहाँ पे आपको प्लेस सेल ऑर्डर पे क्लिक करना है।
कंफर्म करना है। आपका यहाँ पे इस तरीके से एक स्टॉप लॉस ऑर्डर भी लग जाएगा। अभी गाइस यहाँ पे जैसे इस वाली प्राइस पे आएगा इस ऑप्शन का प्राइस, तो यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और पोजीशन यहाँ पे हमारा क्लोज हो जाएगा। सो गाइस ऐसे भी आप पोजीशन को क्लोज कर सकते हो। सो फिलहाल गाइस यहाँ पे जो भी ऑर्डर इसको मैं कैंसिल करूँगा और सीधा इसको मैं मार्केट प्राइस पे क्लोज कर देता हूँ पोजीशन को। सो गाइस यहाँ पे आपको ऐसे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जिनके जरिए आप पोजीशन को क्लोज कर सकते हो। यहाँ पे मैंने आपको चार से पाँच मेथड बता दिया है जिनके जरिए आप इजीली पोजीशन को क्लोज कर सकते हो। और बाकी सबसे इजी मेथड लगता है मुझे पोजीशन को क्लोज करने का, जो कि रहता है नॉर्मल मार्केट का। इसको आपको सिलेक्ट करना है कुछ इस तरीके से, मार्केट को आपको सिलेक्ट करना है और जैसे आप एग्जिट पे क्लिक करोगे आपका पोजीशन यहाँ पे क्लोज हो जाएगा। सो इस तरीके से भी आप पोजीशन को क्लोज कर सकते हो। उसमें कितना लॉस हुआ है, कितना प्रॉफिट हुआ है, वो भी यहाँ पे आपको इस तरीके से देखने को मिल जाता है। सो गाइस यहाँ पे मैंने आपको सब कुछ लाइव प्रोसेस में बता दिया है। फिर भी गाइस इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी डाउट आता है, प्रॉब्लम आता है, तो मुझसे आप कमेंट पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। एंड गाइस वीडियो देखने के लिए thank you so much.